नमस्कार बहुत स्वागत हैं आपका आज हम बात करेंगे गुढधल के पुस्प की गुढधल का पुस्प यूं तो देवी को बहुत पसंद है लेकिन अगर भगवान सुरी को नियमीत रूपसे आप जल में गुढधल का पुस्प डाल पर अरुपीद करें तो बड़े से ब पुस्प परपित करना चाहिए यह भी बहुत जरूरी होता है जानना वैसे तो जो पुस्प बहुत सारे रंगों में आता है लेकिन जो आज हम परियोक करने वाले हैं वो होगा लाल रंग का फुस्प पुस्प मालक्षमी भगवान गनेजी माधुर्गा सब को पसंद है हनुमान जी को भी गुड़हल का पुस्प पसंद है अब मंगलवार को अगर हनुमान जी या मादुर्गा को आप गुड़हल का पुस्प अरपित करें या सुक्रवार के दिन मालक्ष्मी को अरपित करें तो सुक सम्रिद्धी आती है धन संपता बढ़ती है गरहों की पिडा सांत हो जाती है परिशान नहीं करती दूसरी तरफ सुरी देप की उपासना में भी गुड़हल का पुस्प का प्रियोग करने का विधान है सत्रू बिरोधी चाह कर भी आपका कुछ नहीं बिगार सकते और आपका उम्रे लंबा होता है आप स्वास्त आपका अच्छा रहता ह अब गुड़हल के पुस्प की चुकि हमने अभी तक बात की आज हम कुछ जोतिसी बात करेंगे माना जाता है कि गुड़हल के पुस्प में मादुरगा का वास होता है और पुस्प का जो हरे रंग का भाग है पुस्प के हरे रंग का भाग जो होता है न उसमें बुद्ध और केतु होते हैं जहां केसरिया है वहां पर मंगल है अब गुड़हल के रक्तवर्ण में सुर्य का परतिनी धित्व है और पुस्प की जहां से उत्पत्ती होती है वहां गुरु का वास होता है अंकुरन के मध में राहू और अंत में सनिदेव होते हैं वहीं पुस्प के बी में प्रेम बढ़ेगा अपना बढ़ेगा दामपत्य जीवन में प्रेम बढ़ेगा और आपके जो रिष्टे हैं वह मजबूत होंगे तो चुकि आज हम बात कर रहे हैं गुढ़हल के पुष्प के प्रियोग की, वो एक ऐसा परियोग जो आपको हर किसी पर राज करने के काबिल बना देगा, करेंगे क्या? देखें, किसी भी रभी बार के दिन ये परियोग आप करें, भगवान स्री हरी गनेश को आठ गुड़हल का पुस्प उप्प अरपित करें, लाल गुड़हल का पुस्प जादा नहीं आधा एक घंटा फिर उसको च्छाओं में सुखाईए इस तरह से आप दो चार दिन में जब वो पुस्प सुख जाए तब इस पुस्प को आप पौडर बना लें इसमें थोरा सक कपूर एक दो चुटकी सिंदूर मिक्स कर लें अब ये आपका वसी करन तिलक त पुस्प बहुत ही ज़्यादा जैसे ने बताया कितने सारी देवी देपताओं का इसमें निवास होता है तो इसमें उन भगवान की सक्ति है और गनेज जी जो बुद्धी के देव हैं उनको अर्पित करने के बाद इस पुस्प का और भी ज़्यादा पावर बढ़ जाता ह पर्योग करें नियमित रूप से तिलक लगाएं तो हम अब आपसे भी दालेंगे जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हरहर महादेव जरूर लिखें ज्यादा जानकार के लिए आप हमारे वेबसाइट सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक कीजिए अपनों से सेर करना मत भूलिएगा हम फिर मिलेंगे हरहर महादेव